आईए आज के वीडियो को अंत तक देखकर यह जान लीजिए कि Take Care of Yourself का हिंदी में क्या अर्थ होता है एवं इन शब्दों का कब और क्यों उपयोग किया जाता है सबसे पहले जो भी वेक्ति इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मैं कहता हूँ Take Care of Yourself और इसी के साथ Take Care of Yourself का हिंदी भावार्थ है कि अपना ध्यान रखिए एवं अपनी चिंता करिए एवं स्वयम के प्रती सचेत रहिए एवं स्वयम सावधान रहिए देखिए इन शब्दों का उपयोग आप तब करते हैं जब आप यह देखें कि आपके कोई प्रिय परिचित अपना स्वयम का ध्यान रखे बिना अत्यधिक श्रम कर रहे हैं एवं इस कारण से उनकी सेहत बिगडने की संभावना है एक दूसरी परिस्तिती जिसमें आप Take Care of Yourself शब्दों का उपयोग कर सकते हैं वह है जब आपके कोई प्रिय परिचित किसी दुख का सामना कर रहे हों एवं आप यह देखें कि वह दुख उन पर भारी पड़ रहा है एवं एक तीसरी परिस्तिती जिसमें आप Take Care of Yourself शब्दों का उपयोग करेंगे वह है जब आप अपने किसी प्रिय परिचित से विदा ले रहे हों इस परिस्तिती में आप उनसे विदा लेते हुए कह सकते हैं अर्थात अपना ध्यान रखिए इन शब्दों को बोलने के पीछे का अर्थ यह होता है कि जब आप अपना स्वयम का ध्यान नहीं रखते अत्वा जब आप स्वयम अपनी चिंता नहीं करते तब आप अपने जीवन में किसी भी और कार्य अत्वा व्यक्ति का भी सही रूप से ध्यान नहीं रख सकते अथवा किसी की भी चिंता नहीं कर सकते इस कारण से कुछ भी और करने से पहले स्वयम अपना ध्यान रखिये एवं स्वयम के प्रती सचेत रहिए इसी के साथ मेरा यह वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है इसे देखने के लिए आपका धन्यवाद